Hello everyone, welcome to CRVCLASSES। आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि c को स और c को क कहाँ पढ़ें। जब भी हम पढ़ते हैं या जो छोटे बच्चे होते हैं जब वो पढ़ना शुरू करते हैं तो उनके साथ ये परेशानी हमेशा होती है कि c को स कहाँ पढ़ा जाए और c को क कहाँ पढ़ा जाए। तो इस वीडियो के माध्यम से हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि c को स और c को क कहाँ पढ़ें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो आइए समझते हैं। सी के साथ अगर आई वाई ई आए तो उसे हम स पढ़ेंगे। For example C I R C L E circle. C के जस्ट बाद आई आ रहा है तो इसे हम श पढ़ेंगे। C E N T E R centre. C के जस्ट बाद ई आ रहा है तो इसलिए यहाँ पर हम c ka ucharan s करेंगे। आइए अब हम समझते हैं कि c को क कहाँ पढ़ेंगे। देखिए, अगर सी के साथ अदर कोई भी वर्ड आता है, आई वाई और ई को छोड़कर कोई भी अदर वर्ड आता है तो उसे हम क पढ़ेंगे। For example C A T cat, C U P cup, C L O S E close. इस प्रकार हम यह समझ सकते हैं कि अगर सी के साथ आई वाई ई आए तो उसे स और इन्हें छोड़कर कोई भी अदर वर्ड आए तो उसे हम क पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.